traders, हेलो traders, तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कैंडलस्टिक साइकोलॉजी के बारे में। जैसा कि मैंने पिछले कैंडल पिछले वाले वीडियो में बताया था आपको कि कैंडलस्टिक साइकोलॉजी क्या है, कैसे फॉलो होता है, ठीक है, मतलब किस तरीके से ट्रेड करना उसमें। तो आशा करता हूँ कि वो वीडियो आप लोगों ने काफ़ी पसंद किए होंगे और किए भी हैं, मतलब लोगों ने कमेंट भी किया, अच्छे से समझ में भी आया, ठीक है। इसलिए मैंने आज सेकंड पार्ट बनाया हूँ, ठीक है। अगर जो आप लोग उस वीडियो को नहीं देखे हो तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है और जाके आप पहले वो देखिए, फिर इसको आइएगा देखने के लिए, ठीक है। दूसरी बात ये कि अगर जो आपके पास कम से कम 20 से 30 मिनट नहीं है तो ये वीडियो को अभी के अभी स्किप कर दे, या फिर वॉच लिस्ट में आप सेव कर दो, या आप लाइक करके छोड़ दे सकते हैं ताकि आप बाद में देख सकते हो। ओके, तो चलो पॉइंट पे आते हैं। पिछले वाले वीडियो में मैंने बताया था कि मार्केट कितने टाइप्स के होते हैं, राइट। मार्केट कितने टाइप्स के होते हैं, किस मार्केट में ट्रेड करना चाहिए, किस मार्केट में ट्रेड नहीं करना चाहिए, मैंने सारा चीज़ ये बताया था, ठीक है। अब उसी के आगे हम बढ़ते हैं, ठीक है। आगे आज हम ये जानेंगे कि मार्केट में किस टाइप का कैंडल बन रहा है, तो उस कैंडल से हमें नेक्स्ट वाला कैंडल को जज करना। It means यानी कि अब भी मार्केट में इस टाइप का कैंडल ये बन रहा, ओके, सपोज ये कैंडल बन रहा, तो नेक्स्ट कैंडल हमारा क्या बनने वाला है, ठीक है। यानी कि इसी को हम लोग कैंडलस्टिक साइकोलॉजी बोल सकते हैं कि इसके एक कैंडल को देख के हम इसको साइकोलॉजी को पकड़ सकते हैं कि नेक्स्ट कैंडल हमारा क्या होने वाला है। चलो ये तो हुई गई साइकोलॉजी के बारे में। अब इसके पहले हम कुछ चीज़ जानते हैं, यानी कि जो चीज़ हम गलती करते हैं, मतलब हमें जब एक ट्रेड करना स्टार्ट करते हैं तो हम क्या क्या चीज़ गलती करते हैं, ठीक है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हम लोग सबसे पहले क्या गलती करते हैं। सबसे बड़ी मिस्टेक ये है कि देखो, मैं सब कुछ जान रहा हूँ जी, आप आप एक ट्रेडर हो, आप एक ट्रेडर हो तो आप अच्छे खासे नहीं भी नॉलेज है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा तो नॉलेज है trading के बारे में, है ना। यानी कि आप जानते हो कुछ ना कुछ तो आप जान रहे हो, ठीक है, मतलब trading के बारे में आप जान रहे हो। लेकिन अब यहाँ पे गलती क्या होता है, तो सिंपल सी बात है कि जब आप trading करने बैठते हो तो एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ नहीं करते हो। एक प्लान बना लो आप, ठीक है, एक प्लान बना लो और इसमें आप लिख दो। जैसे आपने अभी trading करने बैठा तो आप एक टारगेट ले लो, ठीक है, एक टारगेट या गोल बोलो, ठीक है। आप एक टारगेट लिख लो कि हाँ मेरे को आज इतना ट्रेड करना। मैं पिछले ऐसे पिछले वाले वीडियो में भी मैं बता दिया हूँ कि जब भी आप ट्रेड करने बैठो ना तो एक टारगेट ले लो, राइट। एक टारगेट ले लो कि आज मेरे को बीस डॉलर चाहिए, ठीक है, या फिर आज मेरे को तीस डॉलर चाहिए, जो भी है, बीस चाहिए, दस चाहिए या पाँच चाहिए, जितना भी है वटेवर, ठीक है, अकॉर्डिंग टू your capital आप सेट कर लो कि मेरे को इतना चाहिए। ओके, अब सेट कर लिया। सेट करने के बाद आप अगर जो उसको प्रॉफिट करते हो या लॉस करते हो, ठीक है, प्रॉफिट या लॉस करते हो, तो इस दोनों में आपको एग्री होना पड़ेगा, ठीक है, इस दोनों में आपको एग्री होना पड़ेगा। अब ये नहीं कि हमने प्रॉफिट किया या लॉस किया तो इसके बाद भी इसके अगेंस्ट, यानी कि अपने रूल्स के अगेंस्ट, अपने टारगेट के अगेंस्ट जाओगे तो फिर आपको प्रॉब्लम होती है, तब आप लॉस करते हो, ठीक है। चलो ये तो हो गई फर्स्ट। सेकेंड थिंग कि अगेन एंड अगेन प्लेस कोई भी ट्रेड, यानी कि अगेन एंड अगेन प्लेसिंग करते जाते हो। जैसे आपने सपोज मानो आपने प्रेडिक्शन किया, राइट, आपने एक प्रेडिक्शन किया और ये जा रहा, सही जा रहा, सही जा रहा, सही जा रहा, ठीक है। अब वापस से थोड़ा सा डाउन आया ये, ठीक है। जब ये अप के लिए आपने प्रेडिक्शन किया था, वापस थोड़ा सा डाउन आया, तो आप क्या करते हो यहाँ पे एक ट्रेड लिया, ठीक है, फिर एक लिया, फिर एक लिया, फिर एक लिया, मतलब इस तरीके से आप लेते चल जाते हो, डॉट डॉट, मतलब मतलब कि अरे अब तो ऊपर जाएगा जाएगा, इस तरीके से आपने लगातार मतलब एक पे एक, एक पे एक, एक पे एक ट्रेड प्लेस करते चल जाते हो। वैसे को सत्तर का ही अमाउंट है, लेकिन हम ये चीज़ नहीं करेंगे। जब मेरा प्रेडिक्शन सही है, खुद पे कॉन्फिडेंस है, तो कोई बात नहीं, बेशक वो लॉस ही क्यों ना हो, वो लॉस होगा फिर भी हम नेक्स्ट पे प्रेडिक्शन करेंगे, फिर से प्रेडिक्शन करेंगे, राइट, फिर से प्रेडिक्शन करेंगे और फिर से एक ही ट्रेड प्लेस करेंगे, यानी कि वह एक टाइम में, एक टाइम में एक ही ट्रेड लेंगे हम, चाहे वो लॉस हो या प्रॉफिट हो, उसको हम देख लेंगे, हम पूरा ये देख लेंगे अपने एनालिसिस को कि क्या चल रहा, ठीक है ना। अच्छा, अब दूसरी बात ये है, ये दूसरी बात हो गई। तीसरी कि जब हम trading करना बैठते हैं, जब भी हम बैठने कि अभी अब हमको trading करना है, तो आप क्या करते हो, अभी आपने बैठा, ठीक है, और पहले ही पैसा कमाना चाहते हो भाई, चलो ऐसा देखो, आपने कोई भी चीज़ किसी भी फील्ड में हो, जॉब हो, बिजनेस हो या किसी भी फील्ड में हो, तो सबसे पहले कोई भी पैसा कैसे कमाता, आप मेरे को बताओ कि सबसे पहले कोई भी आपने चलो एक जॉब स्टार्ट किया या फिर एक बिजनेस स्टार्ट किया, तो ऐसा नहीं होता।
पहले पैसा मिलेगा आपको?
जैसे आपने कोई भी बिजनेस स्टार्ट किया या जॉब स्टार्ट किया, पहले प्रॉफिट नहीं होता है, थोड़ा सा बिजनेस में हमें देखना पड़ता है, बिजनेस को स्टार्ट करना पड़ता है, साथ में उसमें करना पड़ता है तभी तो होता है ना।
नहीं मिलेगा। सिंपल सी बात है कि पहले पैसा नहीं मिलता है।
लेकिन trading में क्या है, आपने अभी दस डॉलर डिपॉजिट किया और फट से आप सोच लोगे कि अरे पैसा कमाना है, मतलब दस से सोचोगे कि बीस बना दूँ, पचास बना दूँ, सौ बना दूँ, ऐसा कहाँ होता है, कहीं भी फील्ड में नहीं होता, आप खुद सोच सकते हो, ठीक है ना। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि हम trading में पहले आते के साथ ही हम पैसे के बारे में नहीं सोचेंगे, यानी कि प्रॉफिट के बारे में नहीं सोचेंगे। सबसे पहले हम सीखेंगे, ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, सीखेंगे अच्छे तरीके से, उसके बाद हम कमाने के बारे में सोचेंगे, उसके बाद हम इसमें कमाएंगे।
ठीक है। चलो नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट अब क्या होती है कि चलो हमने सीखा, अब सीखने के साथ में अब अपनों से ज़्यादा हम दूसरे पे ट्रस्ट करते हैं। क्या करते हैं, अपनों से ज़्यादा हम दूसरों पे ट्रस्ट करते हैं। ये चीज़ नहीं होना चाहिए। आपका एनालिसिस है, आप एनालिसिस कर रहे हो, ठीक है, तो आपके खुद के ऊपर ट्रस्ट होना चाहिए। चलो आपने एस एन आर लेवल, आपने कैंडलस्टिक साइकोलॉजी भी पढ़ लिया, प्राइस एक्शन भी पढ़ लिया, ओके, देन आपके अंदर कॉन्फिडेंस लेवल नहीं है। मेरे कहने का मतलब आपके अंदर ट्रस्ट नहीं है अपने आप पे कि ये प्रॉफिट होगा, ठीक है, तो फिर कैसे होगा? आपको खुद पे कॉन्फिडेंस लाना होगा, दूसरों से ज़्यादा अपने पे लाना होगा, दूसरों के सिग्नल से ज़्यादा खुद पे लाना होगा, ठीक है, तभी जाके आप एक अच्छे खासे प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनोगे, राइट। आगे बढ़ें, आगे बहुत सारे बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं ओवर trading, राइट। अब ये ओवर trading कैसे करते हैं लोग, चलो स्टार्टिंग करते हैं। सबसे पहले मैंने trading करने के लिए बैठा, ओके, मैंने सौ रुपये प्रॉफिट किया, चलो सौ रुपये प्रॉफिट किया मैंने, उसके बाद मैंने बहुत खुश हो जाएंगे, मतलब सौ रुपया कमाएंगे तो हमें लगा कि और अच्छा मोटिवेशन मिलेगा कि चलो अब तो और ट्रेड लेना चाहिए, ठीक है, चलो ओके, सौ से आगे दो सौ का लिया आपने, ये भी प्रॉफिट में हुआ, ठीक है। नेक्स्ट आपने फिर से तीन सौ का लिया, ठीक है, ये भी प्रॉफिट हुआ। लेकिन अब नेक्स्ट हमारा सौ का ट्रेड ये माइनस चल जाता है, ठीक है, ये ट्रेड हमारा माइनस चल गया। अब यहाँ से हमारा माइंड देखो कैसे चलेगा। अब यहाँ से हमारा माइंड क्या आएगा कि ये जो सौ रुपया है, है ना, ये जो सौ रुपया है इसको हमें चाहिए रिकवर, ठीक है, इसको चाहिए रिकवर। अच्छा चलो रिकवर सौ, लेकिन हमें यहाँ पे ये प्रॉफिट नहीं दिखती है, ठीक है, ये नहीं दिखेगा हमें, इसका माइनस जो है ये वाला चाहिए मुझे रिकवर। चलो अब रिकवर करते हैं। रिकवर सौ रिकवर करने के लिए फिर मैं वापस सौ का ट्रेड लूँगा या फिर हम दो सौ का लेंगे, राइट, यही ना। चलो दो सौ का लिया, अब ये माइनस जाता है तो ये दोनों जोड़ लेते हो आप कि अब हमें इससे रिकवर चाहिए। जस्ट लाइक बोले तो आप मार्केट से क्या कर रहे हो, रिवेंज, ऐसे ना, यानी कि बदला लेना चाह रहे हो, ठीक है, मार्केट से बदला लेना चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए कि मार्केट सुप्रीम है, ठीक है, क्या है, मार्केट सुप्रीम।
मतलब मार्केट से हम कभी भी बदला नहीं ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना चाहिए, ओवर trading के लिए हमें स्टॉप कैसे करना चाहिए। चलो यहाँ पे जितने भी ऊपर सारी बातें ये बताया ना मैंने, ये सब जो बातें बताया ना, ये सबको ध्यान से देखो। जो जो मैंने बताया ना इसमें सारे इंक्लूड हैं, ठीक है ना। सबसे पहली बात, आप एक प्लान के साथ करो, टारगेट बना लो, ठीक है। एक लॉस होता है, ठीक है, उसके बाद आप फिर से प्रेडिक्शन करना है। दिन में आप टारगेट रखो कि हमें दो से दो से तीन ट्रेड हाईएस्टली, ठीक है, दो से तीन ट्रेड का लेना है, चाहे प्रॉफिट हो या चाहे लॉस हो, प्रॉफिट हो या लॉस हो, हमें निकल जाना मार्केट से, ठीक है। तो ये सब चीज़ों को फॉलो करोगे ना तो ऑटोमेटिक ओवर trading आपका रुक जाएगा, ठीक है ना, ऑटोमेटिक आपका ओवर trading रुक जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ तक समझ गए। अब एक और लास्ट बताता हूँ। कुछ लोग क्या होते हैं ना कि trading को, चलो trading हमने सीख लिया कर लिया, लेकिन कुछ लोग ना आप 12 बजे रात में भी उठ के trading करते हो। मेरे को कमेंट बॉक्स में अब भी बताना कि ये आदत किस किस में है। मतलब जब भी नींद खुला ना ऐप खोलो, क्योंकि उसमें दस डॉलर से था ना, उसमें छः डॉलर बचा हुआ है। मतलब ये आदत किस में है भाई, मेरे में भी पहले था, ठीक है। जब भी नींद खुला ना trading के platform पे आता था फटाक से। पता इसको क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं एडिक्टेड, ठीक है, इसको एडिक्टेड बोलते हैं। और ये इतनी ख़राब बीमारी है ना, आप सोच नहीं सकते हो। आप सिंपली ये समझ लो कि ये चीज़ आ गया ना आपके अंदर, तो समझ लो कि आपको एक लाख भी अमाउंट दे देगा ना, वापिस आप जीरो करके ही बैठोगे, ठीक है। तो ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, एडिक्टेड नहीं होना चाहिए। आपको डे बाय डे प्लान करके चलना है कि हमें एक डे में इतना ही ट्रेड लेना है, चाहे प्रॉफिट हो या चाहे लॉस हो, निकल जाना है, ठीक है। एक टारगेट लेके चलना है, टारगेट के बाद हम काम नहीं करेंगे, ठीक है। एक व्यक्ति अगर जो दिन का कहीं काम करता है तो दिन का उसको 300 या 500 मिलता है। काम कितने घंटा करता है, almost eight to eight to ten hours है ना। तब जाके उसको कितना मिलता पता है ना, तब जाके उसको 300 और या, या फिर कह लो कि 500 मिलता है, ठीक है ना। चलो मैं लिख देता हूँ, 500 मिलता है। लेकिन हम यहाँ पे क्या सोच रहे हैं, हम यहाँ पे दस डॉलर डिपॉजिट किए, इट मीन्स, चलो I N R में लिखता हूँ, ऑलमोस्ट 750, ठीक है। और डेली का टारगेट क्या रखते हैं, डेली का टारगेट रख लेते हैं कि ये हज़ार रुपया मेरे को चाहिए, है ना, हज़ार या 500, या कुछ लोग तो ऐसे भी होते हैं कि हमें डबल चाहिए या ट्रिपल चाहिए, मतलब इस तरीके का सोच रखते हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें आप हो सके तो एक एक करके आप लिख लो, ठीक है। और लिखने के बाद एक एक करके आप फॉलो करना। चलो क्लियर है।
आगे बढ़ें, चलो अब आते हैं हम कैंडलस्टिक साइकोलॉजी के बारे में कि कैंडलस्टिक साइकोलॉजी होता क्या है। तो सबसे पहले मैंने जो पिछले जहाँ तक बताया कि मार्केट कितने टाइप्स के होते हैं, हमने पिछले वीडियो में बात करा था, ठीक है। पिछले वीडियो में मैंने बात किया था कि मार्केट कितने टाइप्स के होते हैं, ठीक है, कौन से मार्केट में क्या-क्या करना चाहिए। जैसे कि हमने बताया था कि थ्री, तीन टाइप्स के मार्केट होते हैं, three types of market. Okay, first, first क्या बताया था मैंने, फर्स्ट में ये बोला था कि एक होता स्टॉक मार्केट होता है, स्टॉक मार्केट, ठीक है। सेकंड इज रेंजिंग मार्केट, ठीक है। Third is trendy market. Okay, मैंने ये बताया था। चलो मैं फिर से एक बार रिवीजन आपको करा देता हूँ कि स्टॉक क्या है, रेंजिंग क्या है और ट्रेंडी क्या है। ओके, चलो स्टॉक मार्केट, हाँ इस एरिया को आप देखो, okay, you can see this area. अब देखो यहाँ पे एक सिमिलर वे में चल रहा मार्केट, क्या चल रहा है, सिमिलर वे में। ओके, देखो ना ये ऊपर मूवमेंट यहाँ तक हुई है, है ना, डाउन यहाँ तक हुई है, मतलब बोले तो ये ऊपर नीचे मतलब सिमिलर वे में जा रहा है, है ना। इस एरिया में हम लोग ट्रेड नहीं करना चाहिए, हम लोगों को अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। ये स्टक हो गया। वापिस आते हैं रेंजिंग मार्केट। तो रेंजिंग स्टक का थोड़ा सा बड़ा होता है, मतलब स्टक बोले तो ये स्टक एरिया है ना, तो सेम स्टक ही रहेगा, लेकिन रेंजिंग में क्या रहेगा, थोड़ा सा ज़्यादा ऊपर नीचे होगा। ज़्यादा बोले तो मैं दिखाता हूँ आपको चार्ट। हम्म, इस एरिया को हम बोल सकते हैं। देखो यहाँ पे भी सेम है, ना ही ये ज़्यादा ऊपर गया ना ही ज़्यादा नीचे गया, लेकिन ऊपर नीचे ऊपर नीचे है ना, इस टाइप से चलता गया। इसको हम रेंजिंग मार्केट बोलते हैं। लास्ट एंड थर्ड ये आपका ट्रेंडी मार्केट। तो ट्रेंडी मार्केट का मतलब तो आप लोगों को पता ही होगा कि just like trend, okay, just like trend. चलो दिखाता हूँ मैं।
हाँ, यहाँ से एक ट्रेंड आ रहा, मतलब यहाँ से एक डाउन नीचे क्या आ रहा, चलते आ रहा ट्रेंड, तो हम लोग इसको ट्रेंडी मार्केट बोलेंगे। ओके ओके, तो आ, साथ में हम ट्रेड भी लेना लेते हैं। ओके, बाकी मैं बात करता हूँ। तो आज हम बात करेंगे कैंडल स्टिक के जो बीक्स होते हैं ना उसके बारे में, ठीक है ना। ये जो बीक्स होते हैं इसके बारे में बात करेंगे कि ये इसका जो बीक्स क्यों निकलते हैं। ओके, बीक्स क्यों निकलते हैं। ओके, लेकिन इसके पहले हम ये जानेंगे कि कैंडल रेड क्यों होता है, ठीक है। मेरे कहने का मतलब कि कैंडल का जो शेडो है वो रेड क्यों होता है, ठीक है, और ग्रीन क्यों होता है। मतलब कैंडल का कलर भी बोल सकते हो, शेडो भी बोल सकते हो कि कैंडल का ये जो रेड क्यों बनते हैं, ग्रीन क्यों बनते हैं। चलो कुछ लोग जानते होंगे, लेकिन नए लोग के लिए मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, ठीक है। सपोज मानो कि ये वाली कैंडल एक एक कैंडल बना देता हूँ मैं, ठीक है, ये वाली कैंडल है, ठीक है। तो ये कैंडल रेड क्यों हुआ, ठीक है, चलो इसके बारे में हम बात करते हैं। एक कैंडल ग्रीन भी बना देते हैं, एक और बना देते हैं, ठीक है। चलो अब देखते हैं। जैसे सिंपल सी बात है कि रेड का मतलब आपको पता है कि क्या होता है, सेलर का प्रेशर ज़्यादा होता है, ठीक है। और ग्रीन का मतलब क्या होता है, बाय, यानी कि ग्रीन का मतलब हम बाय समझेंगे, है ना, और सेलर का मतलब रेड कैंडल। ओके, अब यहाँ पे ये रेड क्यों बना और ये ग्रीन क्यों बना, देखो अगर जो हाईएस्टली यहाँ तक मार्केट गया है लेकिन क्लोज कहाँ दिया, यहाँ पे। रेड कैंडल कभी भी यहाँ से स्टार्ट होगा या फिर कहीं से भी स्टार्ट होगा, अगर जो नीचे क्लोज देगा तो ये हमारा क्लोजिंग हो जाएगा और ये हमारा ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक ऊपर हाई गया है, यहाँ तक नीचे लो आया है। चलो अब इस कैंडल से यहाँ से भी स्टार्ट होता है या यहाँ से भी स्टार्ट होता है या कहीं से भी स्टार्ट होगा, नेक्स्ट कैंडल, मैं इस कैंडल के बारे में बात कर रहा हूँ, ओके। लेकिन कहीं से भी स्टार्ट हो, सपोज आप मान लो कि चलो एक कैंडल लेता हूँ मैं, ओके, ये यहाँ से गैप अप ओपन हुआ, ठीक है, और ये फ्लैक्चुएट होके ऐसे ऐसे गया, फिर वापस गया, फिर नीचे आया, फिर वापस गया, फिर नीचे आया। लेकिन ये यहाँ पे इसके थोड़ा सा भी यहाँ भी क्लोज देगा तो ये डोजी या हैमर टाइप बनेगा, ठीक है ना। अब थोड़ा सा यहाँ देगा फिर भी हैमर या डोजी ग्रीन कलर का रहेगा, लेकिन थोड़ा सा इसके नीचे आके क्लोज दिया ना यहाँ पे, फिर ये रेड कैंडल हो जाएगा। मेरे कहने का मतलब पिछले वाला कैंडल के थोड़ा सा भी डाउन में क्लोज होगा, यानी कि इस रेट से थोड़ा सा एक, एक पैसा का भी कमी होगा तो ये नीचे रहेगा, मतलब इसके रेड बन जाएगा। लेकिन इससे थोड़ा सा भी ऊपर रहेगा तो ये ग्रीन बन जाएगा, मतलब यहाँ पे भी रहेगा तो डोजी टाइप बनेगा और पूरा यहाँ तक रहा तो ये ग्रीन बनेगा। क्लियर है? अब आते हैं रेड। तो ये वाली कैंडल रेड है, ये ग्रीन है, सॉरी। अब ये ग्रीन कैंडल में इसके अब कहीं से भी ओपन हुआ, चलो यहाँ से ओपन हो गया, ठीक। अब यहाँ से इसका मूवमेंट देखते हैं हम कैसा हुआ। मूवमेंट हमारा देखो दिखाता हूँ मैं। मूवमेंट यहाँ से कैंडल स्टार्ट हुआ, ठीक है, कहाँ से हुआ? इस जगह से, इस जगह से स्टार्ट हुआ कैंडल, ठीक है। नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, फिर ऊपर मारा यहाँ तक, ठीक, यहाँ तक मारा, वापस फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, ठीक है। अब ये पाँच मिनट का कैंडल हो या दो मिनट का हो, उसके टाइम के अनुसार वापस नीचे आके ये यहाँ तक क्लोज दे दिया, ठीक है। अब यहाँ तक क्लोज दिया। अब यहाँ पे ये देखते हैं कि किसके नीचे दिया, इस कैंडल के नीचे। इस कैंडल के थोड़ा सा मैं नीचे बोला तो रेड होगा, और थोड़ा सा भी इस रेट से एक पैसे भी ऊपर रहेगा तो ये ग्रीन बन जाता। अगर जो ये यहाँ पे क्लोजिंग देता तो ग्रीन रहता, यहाँ पे देता तो ग्रीन रहता, यहाँ पे रहता तो भी ग्रीन हो जाता, है ना। मतलब मेरे कहने का मतलब है कि जो पिछला वाला कैंडल है उससे थोड़ा सा डाउन में क्लोज होगा तो रेड कैंडल बनेगा, ठीक है, और थोड़ा सा भी ऊपर क्लोज होगा तो कौन सा बनेगा, तो ग्रीन कैंडल बनेगा, है ना। थोड़ा सा अगर जो यहाँ से क्लोज हुआ, यहाँ पे भी क्लोज देगा, इसके जगह पे भी क्लोज देगा, है ना, तो ये ग्रीन बनेगा। क्लियर है? रेड क्यों बनता है और ग्रीन क्यों बनता है, यहाँ तक क्लियर है ना। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलो अब आगे आते हैं कि शैडो क्यों होता है। अब यहाँ पे चलो कैंडल के बारे में मैंने बता दिया, ठीक है। अब आप लोग पूछोगे कि सर ये सब जो शैडो निकलता है इस टाइप के, चाहे ग्रीन में हो या फिर रेड में हो, तो शैडो का मतलब क्या होता है, एक क्वेश्चन आता है। तो चलो मैं शैडो के बारे में आज थोड़ा सा ये से एडवांस लेवल का है, वैसे तो एडवांस थोड़ा बहुत बोल सकते हैं, बाकी तो बेसिक में ही आता है, एडवांस तो अभी बहुत सारा कुछ बचा हुआ ही है, ठीक है। तो चलो थोड़ा सा एडवांस में मैं बात करता हूँ कि शैडो, कभी भी इसको शैडो बोल सकते हैं, ये वाली जो है ना, ये या फिर रेड या ग्रीन हो, इसको हम शैडो बोल सकते हैं। और आप क्या क्या बोल सकते हो, शैडो बोल सकते हो, विक्स बोल, बोल सकते हो और हेड बोल सकते हो, राइट, जैसा कि मैंने भी बताया, ठीक है, हेड एंड टेल। तो हेड एंड टेल कहने का मतलब ये है कि अगर जो ग्रीन कैंडल है, ठीक है, तो ग्रीन कैंडल में ये यहाँ से ओपन हुआ, ऊपर की ओर क्लोज दिया, यानी कि बायर्स का सेल, ये बायर्स का कैंडल है, तो ग्रीन कैंडल में हेड इसके ऊपर की ओर होगा और टेल नीचे की ओर होगा, ठीक है ना। ग्रीन कैंडल में ये जो हेड होगा वो ऊपर की ओर होगा, ठीक, और टेल जो होगा वो नीचे की ओर होगा। क्लियर है? ओके, अब रेड कैंडल में आते हैं। तो रेड कैंडल में जब नीचे की ओर क्लोज दिया, यहाँ तक बंद हो गया, तो इसका हेड कौन सा होगा, नीचे वाला होगा। क्लियर? ओके, नाउ अब आते हैं ये ऊपर वाली क्या होगा, तो ऊपर वाली हमारा टेल होगा। क्यों टेल होगा? क्योंकि क्योंकि ये टेल इसलिए होगा क्योंकि यहाँ से चल के यहाँ से स्टार्ट हुआ गाड़ी और यहाँ तक आके बंद हो गया, तो गाड़ी का तो इंजन नहीं होगा ना, तो ये हमारा हेड हो जाएगा। क्लियर है? अब आते हैं हम कि क्यों हेड और क्यों टेल या beaks and shadow, you can कुछ भी बोल सकते हो आप, beak, shadow, head and tail, okay, क्यों बनते हैं। चलो, तो कभी भी कोई भी बीक्स बने, चाहे ग्रीन में बने या रेड में बने, वो आपको ये दर्शाता है कि अपोजिट प्रेशर आने वाला, यानी कि बिक्स का मतलब है कि प्रेशर ऑफ अपोजिट। जनरली हम बिक्स को इस तरीके से जान सकते हैं कि यानी कि अपोजिट का प्रेशर आने वाला। सपोज आप देख लो, चलो ये कैंडल है, ठीक है, ये कैंडल अब यहाँ पे छोटा छोटा बिक्स हो या बड़ा बड़ा बिक्स हो, ठीक है, वो तो छोटा बड़ा मैं आपको बताऊंगा अभी, ठीक है। चलो, जैसे कि ये बिक्स है, है ना, तो यहाँ पे आपको ये दर्शा रहा है कि आने वाला जो टाइम है ना, वो हमें बायर्स का, मतलब कि आने वाला टाइम हमें बायर्स का वो फोर्स यहाँ पे दिख रहा है। तो ये बड़े बड़े अगर जो बिक्स रहे ना, तो हम ये समझेंगे कि आने वाला जो टाइम होगा वो आने वाला टाइम यहाँ पे चेंज होने वाला। अगर जो, चलो अब मैं बताता हूँ कि कौन सा बिक्स का क्या काम है, यानी कि कौन सा शैडो का क्या काम है। अगर जो लंबी लंबी बीक हो, ठीक है, तो सेलर की दबाव आने वाली है, ठीक है, मतलब अगर जो लंबी, जैसे ये ग्रीन कैंडल का बता रहा हूँ मैं, चलो किधर गया, जैसे लंबी लंबी अगर जो ग्रीन में बने, चलो मैं ड्रॉ करके ही बताता हूँ आपको, छोड़ो चार्ट, एक सेकेंड मैं आपको ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ सब, ठीक है। तो जैसे चलो अभी ये ग्रीन कैंडल है, ओके। अब ग्रीन कैंडल में ये बड़ी बड़ी शेडो आ रही है, ठीक है। तो बड़ी बड़ी शेडो आने का मतलब ये है कि अभी मार्केट ऊपर चलते चल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर जो एस एन आर, अब ये देखना है कि मार्केट किस टाइप का है, हमें ये ये सब चीज़ें देखना ही देखना है, मतलब सब चीज़ को देखना है कि मार्केट कौन सा मार्केट में बन रहा है। अगर जो स्टॉक मार्केट में बन रहा है, ठीक है, स्टॉक मार्केट में बनने के साथ अगर जो एस एन आर लेवल है, सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस लेवल है, तो वहाँ से रिवर्सल होगा। यानी कि ये जो अगर जो सपोर्ट को टच करके जा रहा है ना, तो रिवर्सल का पॉइंट पॉइंट ज़्यादा रहेगा, ठीक है। लेकिन एस एन आर लेवल नहीं रहेगा तो रिवर्सल का पॉइंट कम रहेगा। रेंजिंग में सेम यहाँ पे भी देखना, मतलब कि ये चीज़ें हमें इस तीनों मार्केट में अप्लाई किस तरीके से करना वो चीज़ पहले जानो। चलो मैंने विक्स के बारे में बता दिया, ठीक है। अब विक्स के बारे में बताने के बाद हमने कहाँ पे अप्लाई करना कहाँ पे नहीं करना, ये चीज़ें भी देखना ज़रूरी होता है, ठीक है। चलो सपोज मैंने आपको ये बताया कि ये ग्रीन कैंडल है, ठीक। अब ये ग्रीन कैंडल में हमने ये देखा कि ग्रीन बड़ी बड़ी विक्स आ रहे हैं, ठीक है, तो मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर जो रेड कैंडल में नीचे की ओर बड़ी बड़ी विक्स आएंगे, नीचे की ओर बड़ी बड़ी विक्स आएंगे तो मार्केट नीचे ही आएगा, ठीक है। लेकिन मार्केट ट्रेंड होना चाहिए, अगर जो ट्रेंडी मार्केट होगा तो नीचे चलता चला आएगा। तो मतलब ये कहने का मतलब ये हुआ मेरा कि अगर जो ट्रेंड डाउन है, ठीक है, और डाउन ट्रेंड में नीचे की ओर बड़े बड़े विक्स है तो ये डाउन चलता चलाएगा, ठीक है। अप ट्रेंड है, अप ट्रेंड में बड़े बड़े विक्स आ रहे हैं तो अप चलता चल जाएगा। लेकिन अप जा रहा है, जैसे यहाँ पे अप गया बड़े बड़े बिग के साथ, यहाँ पे एक सपोर्ट लेवल है, रेसिस्टेंस लेवल है, तो यहाँ से रिवर्सल का पॉइंट ज़्यादा रहेगा, ओके। यानी कि जिस एरिया में अगर जो ये स्टॉक मार्केट चल रहा है, ठीक है, स्टॉक मार्केट चल रहा है, अब इस एरिया में बड़े बड़े बिक्स जा रहे हैं, ठीक है, और साथ में ग्रीन कैंडल बन रहे हैं। अगर जो ग्रीन कैंडल में बड़े बड़े बिग बिग बन रहा है, ठीक है, तो ये ऊपर की ओर चलते चल जाएगा, ठीक है, ऊपर की ओर चलते चल जाएगा। लेकिन अगर जो ऊपर चल के एक रेसिस्टेंस लेवल रहेगा, ठीक है, तो वहाँ से रिवर्सल का पॉइंट ज़्यादा बनता है, ठीक है, यानी कि वहाँ से रिवर्सल का पॉइंट हो सकता है, मतलब वहाँ पे ज़्यादा चांसेस है कि रिवर्स मार्केट हो सकती है, ठीक है। अब जैसे जैसे वीक बड़ी होगी अपोजिट ग्रुप का प्रेशर बढ़ता जाएगा, अगर जो चलो ट्रेंड में जा रही है, ठीक है। अब जिस तरीके से बड़े बड़े वीक निकलेगा ना, जैसे ये बड़ी बड़ी वीक्स निकल रहे हैं, तो ये इसके मतलब अपोजिट यहाँ पे ग्रुप का प्रेशर होगा। जैसे चलो मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये ये बड़ी वीक्स है, है ना। अब इसके ऊपर और भी बड़ी बड़ी वीक्स निकले ना तो सम, और ऊपर जा रही है तो समझ लेना कि आगे से वो भयानक नीचे आने वाली है, है ना। चाहे मार्केट आपका स्टक हो या फिर रेंजिंग हो या फिर ट्रेंडी मार्केट हो। ट्रेंडी मार्केट में भी आपको ये देखना है कि आगे किस एरिया तक रेसिस्टेंस लेवल है, उसके बाद, ठीक है ना, यहाँ तक क्लियर है। चलो अब ग्रीन हेड आपका मतलब समझ गए, अगर जो रेड में भी हेड रहेगा बड़ा वाला तो समझ गए, यानी कि ट्रेंडी में ट्रेंड में रहेगा तो फिर वो डाउन चलते चल जाएगा जहाँ तक कि एक सपोर्ट लेवल ना हो या रेसिस्टेंस लेवल ना हो, ठीक है। चलो अब एक पॉइंट और जानते हैं कि यदि हेड टेल तो पता ही हो गया कि रेड में हेड नीचे होता है और ग्रीन में हेड ऊपर और टेल नीचे, ओके। अब हम ये जानेंगे कि यदि हेड, ठीक है, टेल से बड़ा होगा, यदि हेड टेल से बड़ा होगा, चलो मैं लिख देता हूँ एक second, tails is bigger than head, okay. यदि टेल, ठीक है, हेड से बड़ा होगा, यदि टेल हेड से बड़ा होगा तो मार्केट का ज़्यादा चांस है अप जाने का, ठीक है। लेकिन अगर जो टेल छोटा रहेगा हेड से तो मार्केट का ज़्यादा चांस है डाउन जाने का। चलिए अब इसको एग्जांपल हम देखते हैं चार्ट पे आके, ठीक है। चलिए अब पहले देखते हैं टेल से बड़ा होगा हेड तो मार्केट ऊपर जाएगा, है ना, टेल से बड़ा हेड, ओके सॉरी मैं कुछ करेंसी ले लेता हूँ यहाँ पे, ओके।
रात में सभी करेंसी ऑफ है यहाँ पे। चलो ये टेल्स है, ये ग्रीन कैंडल है, ये हेड है, है ना, ये टेल है। चलो इसमें टेल नहीं है, इसको हटाते हैं। ये वाली कैंडल को देखते हैं, ठीक है, इसमें टेल है, है ना, ये हेड है। मैंने क्या बोला कि टेल से बड़ा होगा हेड, ये इसका टेल है और बड़ा है हेड, है ना, तो ज़्यादा चांस है ऊपर जाने का, ऊपर गया। यहाँ पे टेल्स हेड बराबर है, इक्वल है, इक्वल है इसमें भी। चलो अब इस पे आते हैं, ये इसका टेल हुआ और ये इसका हेड हुआ, ये दोनों क्या है, इक्वल है, है ना, इक्वल है। लेकिन यहाँ पे एक रेसिस्टेंस लेवल है, इस एरिया पे आप देखना है एक रेसिस्टेंस लेवल है, तो यहाँ पे तो टच कर दिया तो वापस ये नीचे जाएगा, ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट फिर यहाँ पे ये है कि ये क्या है, इसका हेड है, ये इसका टेल है, टेल से बड़ा क्या हेड, मार्केट नीचे आएगा, नीचे आया। ये इसका हेड है, सॉरी इस, ये इसका टेल है, ये इसका हेड है, इसका टेल छोटी सी है, इसका हेड बड़ा है, है ना, यानी कि head is bigger than tail, है ना, यानी कि ये रिवर्सल बता रहा हूँ, यानी कि टेल से अगर यदि टेल से बड़ा हेड होगा, ये टेल हुआ और ये हेड हुआ, ओके, तो मार्केट नीचे आएगी रेड कैंडल में, ग्रीन का नहीं बोल रहा हूँ, ग्रीन में ऊपर जाएगी और रेड में नीचे आएगी, ठीक है। चलो ये टेल्स हुआ, ये हेड हुआ, टेल से बड़ा हेड मार्केट नीचे आई, टेल से बड़ा हेड मार्केट नीचे आई, आई ना। अब इसके बाद यहाँ पे भी टेल से बड़ा हेड मार्केट फ्लैक्चुएट हुआ लेकिन नीचे आई, इस एरिया में हमारा एक लेवल्स है, ओके, इस एरिया में एक लेवल से वापिस रिवर्स आया। यहाँ पे देखो बायर्स का फोर्स यहीं पे हुआ है ना, इसलिए थोड़ा सा ये वाली कैंडल इस ऐसे ही रख गया, प्रेशर ऊपर से था इसमें सेलर्स का, इसीलिए वापिस चलो डोजी है, यहाँ पे देखते हैं दोनों में इक्वल है, तो इक्वल में जो ट्रेंड रहेगा उसी डायरेक्शन में जाएगा, ठीक है। चलो वापिस ये टेल से ये हेड, प्रेशर किसका ज़्यादा, सेलर का, डाउन आया। फिर से ये टेल से छोटी सी, हेड थोड़ी सी बड़ी है, मार्केट नीचे आया, इक्वल रिवर्सल, ओके। देन ये इसका हेड हो गया, ये इसका टेल हो गया, है ना, यानी कि ये हेड और ये टेल, लेकिन ये रेसिस्टेंस लेवल पे है, मार्केट ऊपर गई, ठीक है। फिर ये हेड, अब यहाँ से ये बोलो कि सर ये तो इसका हेड है, टेल नहीं है, तो मार्केट तो ऊपर जाना चाहिए, ओके। देखो मार्केट ऊपर जाना चाहिए और ऊपर गया भी, लेकिन यहाँ पे ये रिजेक्शन क्यों लिया, तो इस एरिया से रिजेक्शन लेने का मतलब है इस यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे और हम देखेंगे कि क्यों रिजेक्शन लिया, ओके। चलो इस एरिया पे हम देखो, इस एरिया को हम देख सकते हैं कि यहाँ से एक बार ये ऊपर गया है ना, ऊपर जाने के बाद इसी एरिया से डाउन आया है, आया ना, इसी एरिया से, इस एरिया को मैं थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ एक सेकेंड, ये रही, ठीक है। इसी एरिया से डाउन आया, तो जब इसी एरिया से डाउन आया तो यहाँ पे एक पॉइंट बनता है कि हम एक रेसिस्टेंस ड्रॉ कर सकते हैं, राइट, ओके। सो इसलिए यहाँ पे रिजेक्शन, यानी कि साथ में हम सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस को देखना ही देखना है, ओके। चलिए यहाँ तक क्लियर है। अब ये वाली कैंडल डाउन आई, अब ये क्या है, ये इसका टेल है, ये इसका हेड है, ठीक है, बड़ा है, फिर डाउन आया, फिर वापस यहाँ से रिवर्सल लिया, ठीक है, फुल बॉडी के साथ ये ग्रीन है, इसका मतलब मार्केट ऊपर जाना चाहिए। लेकिन ये जो लेवल मैंने ड्रॉ किया फिर से इसको काम किया, यानी कि फिर से ये रिट्रेस करके वापिस ये रेड क्लोज दिया। नेक्स्ट हेड हेड छोटी है, टेल्स बड़ी है, है ना, वापिस लेकिन इसके यहीं तक क्लोज दे दिया, यानी कि यहाँ पे बायर्स का प्रेशर है, ओके। देन यहाँ पे ये थोड़ा सा ये अप क्लोजिंग दिया, देखना इस कैंडल को ब्रेक करके अप क्लोजिंग दे दिया, है ना। यहाँ पे कंफर्म, पहले तो ये भी चीज़ कंफर्मेशन मिल रही है कि यहाँ पे एक ये इसकी टेल से एक हेड है, टेल से बड़ा हेड है, ओके। बाकी इससे ऊपर भी क्लोज दिया इस कैंडल से, तो यहाँ पे यहाँ पे एक कंफर्मेशन मिल गई कि ऊपर जाना चाहिए मार्केट, वापस गया भी, ठीक है। फिर सेम हेड छोटी है, हेड बड़ी है, टेल छोटी है, मार्केट ऊपर जाना चाहिए, गया, है ना, लेकिन ये रिवर्सल हुआ। अब पीछे को हम देखेंगे कि कहाँ पे क्यों हुआ, यानी कि सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस लेवल वहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। चलो वापिस हम आते हैं, वापिस फिर से ये वाली कैंडल इक्वल बना, तो डोजी न्यूट्रल कैंडल को हम वैलिड नहीं मानेंगे, जो भी न्यूट्रल कैंडल होगा, डोजी, हैमर, स्पैनिंग, ये सबको हम वैलिड नहीं मानेंगे, ओके। चलो एक कैंडल कंफर्मेशन के बाद ही ट्रेड लेना है, यहाँ तक क्लियर है, ओके। यदि टेल बड़ा हो तो रिवर्सल का पॉइंट ज़्यादा होगा, यानी कि जैसे ये ये वाली कैंडल बन रही है, ठीक है। अब ये वाली कैंडल का ये हेड है और ये इसका टेल हुआ, है ना, तो क्या है,
तो यहाँ से क्या है कि टेल बना, अब इसके बाद यहाँ से ज़्यादा चांस है कि रिवर्सल होगा, ठीक है। ये कैंडल थोड़ा सा डोजी टाइप में क्लोज देगा, लेकिन नेक्स्ट हमारा रिवर्सल होगा। हाँ, लेकिन नीचे एक लेवल है तो ध्यान रखना कि उस लेवल को टच करने भी जाएगा तभी वापस आएगा, ठीक है। अब आप यहाँ तक वीडियो देखें तो आई होप आप लोगों ने कुछ ना कुछ सीखे होंगे, ठीक है। अगर जो थोड़ा सा भी आप लोग सीखे हो ना तो भाई वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, थोड़ा सा लाइक दबा के जाना और सब्सक्राइब नए हो तो करके ही जाना। बाकी इसके बाद भी कुछ भी क्वेश्चन आपका रहता है तो आप मेरे को डायरेक्ट कमेंट कर सकते हो या फिर डीएम कर सकते हो, ओके। मैं आपका हर एक क्वेश्चन का जवाब दूंगा, ठीक है। अगर जो उस टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप मेरे को कमेंट भी कर दो, उस टॉपिक पे मैं वीडियो बना दूंगा, okay. Thank you so much, thanks for watching guys, okay. फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, थैंक यू.